स्वागत है आपका RS क्लास में। मैं Kaushalsinhg आपका हार्दिक दिल से अभिनंदन करता हूं। और तैयारी आपकी बहुत ही ज़ोरों से चल रही होगी। आपके एग्ज़ाम जो हैं एमसीक्यू बेस पे ही चल रहे हैं, जो कि कोरोना की वजह से एमसीक्यू बेस पे चल रहे थे। तो जो एग्ज़ाम आपके स्टार्ट होने वाले हैं वो होने वाले हैं 20 सितंबर। 20 सितंबर से आपके एग्ज़ाम है। टाइम भी बहुत नज़दीक आ चुका है और तैयारी भी आपकी चरम सीमा पे ही पहुंच गई होगी अब। तो चलिए आज पढ़ते हैं evidence act 1872। तैयारी आपकी बहुत अच्छी चल रही होगी, ये मुझे उम्मीद है। और आप जितने भी पढ़ रहे हैं, कोई अधिवक्ता बनेगा, कोई पीसीएसजे टेस्ट फाइट करके जज बन जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का साक्ष्य अधिनियम 1872, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872। जितने भी भाई बहन चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक का बटन पहले ही क्लिक कर दें। मैं LLB के बारे में ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूं, उनको प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको अवश्य मिले। चलिए देखते हैं आज की वीडियो में कौन से कौन से प्रश्न आए हैं जो कि एमसीक्यू में आपके लिए लेके आया हूं। एमसीक्यू बेस पे पेपर होने हैं और एमसीक्यू बेस पे ही मैं आपके लिए प्रश्न लेके आया हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो साथियों, लेट्स गो, बने रहिएगा साथ में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की एमसीक्यू सीरीज़। और एमसीक्यू सीरीज़ में आपका जो पहला प्रश्न आता है आपका वो आता है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 1 के अनुसार अधिनियम कब परिवर्तित हुआ था? कब परिवर्तित हुआ था? ये हुआ था साथियों 1 सितंबर 1872 को। कब हुआ था? 1 सितंबर 1872 को ये परिवर्तित हुआ था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न आता है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की प्रस्तावना के अनुसार इस अधिनियम का प्रयोजन है। देखिए प्रश्न को पहले समझिएगा फिर उसका आंसर दीजिएगा। आंसर आपके सामने ही रहता है और फिर भी आप टिक नहीं कर पाते हो और फेल हो जाते हो। तो आंसर आपके सामने है, जरा प्रश्न को ध्यान से पढ़िए कि ये क्या कहना चाह रहा है और क्या पूछना चाह रहा है। ये तो ये पूछना चाह रहा है, देखिए भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की प्रस्तावना के अनुसार इस अधिनियम का प्रयोजन है। इस अधिनियम का प्रयोजन है साथियों, देखिए साक्षी की विधि को परिभाषित तथा संशोधित करना नहीं, साक्षी की विधि को समेकित करना नहीं, साक्षी की विधि को परिभाषित करना, संशोधित करना, यह भी नहीं है साथियों। तो इसका प्रश्न आता है हमारा डी होगा यहां तक है। चलिए देखते हैं, देखते हैं क्या कहता है। साक्षी के विधि को समेकित, परिभाषित तथा संशोधित करना, क्या आता है इसमें? संशोधित करना भी आ जाता है साथ में। ये होता है आपका आंसर, इसका आंसर होता है आपका डी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या कहता है, देखिए अगला प्रश्न जो कहता है वो कहता है आपका, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 में कितनी धाराएं एवं अध्याय निहित हैं? यानी ये पूछना चाह रहा है कि जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम जो हमारा evidence act 1872 है उसमें कितनी धाराएं और अध्याय निहित कितने, यानी अध्याय कितने हैं उसमें, निहित यानी कितने हैं, ठीक है। तो ये काउंटिंग पूछ रहा है उनकी, तो काउंटिंग आ जाती है। तो ये है आपके एक सौ सड़सठ धाराएं तथा 11 अध्याय। कितना? एक सौ सड़सठ धाराएं तथा 11 अध्याय हैं। ऑप्शन आता है आपका इसमें ए साथियों। प्रश्न ध्यान से पढ़ के जब आंसर लगाइएगा, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपका कहता है भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 को भागों एवं अध्यायों में विभाजित किया गया है। यानी कितने भागों और कितने अध्यायों में विभाजित किया गया है evidence act 1872 को। तो यह कह रहा है कि कितने भागों और कितने में विभाजित किया गया है। तो यह किया गया है साथियों 3.11, कितना? 3.11, यानी आंसर आता है आप, आपका इसमें बी, बी आंसर इसमें आ जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, अगले प्रश्न की तरफ रुख करते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या कहता है, देखिए अगला प्रश्न आ जाता है आपका, यह कहता है भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है। प्रश्न ये आ जाता है और बहुत से बच्चे जो है प्रश्न छोड़ देते हैं। मैं इसमें वही प्रश्न लेके आया हूं जो प्रश्न एग्जाम में आने हैं, पूछे जाने हैं, यानी जो प्रीवियस जो पेपर हुआ था आपका 21-22, उसमें जो प्रश्न पूछे गए थे बिल्कुल मैं इसमें वही लेके आया हूं। यानी आप कह सकते हो इसमें कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो मैं है इसमें वो लेके आया हूं आपके लिए। चलिए देखते हैं। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू हुआ, लागू होता है, यह कहता है कि लागू होता है। अब देखिए पढ़ते हैं क्या कह रहा है। जम्मू एवं कश्मीर सहित संपूर्ण भारत में किसी भी न्यायालय के समक्ष समस्त न्यायिक कार्रवाइयों में किसी मध्य-, माध्यस्थ, किसी माध्यस्थ के समक्ष जारी कार्रवाई में इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा साथियों, देखिए समझिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है, यानी यह कह रहा है कि लागू होता है, तो यह आता है इसका किसी भी न्यायालय के समक्ष समस्त न्यायिक कार्रवाइयों में, यानी लागू होता है। कहां कहां लागू होता है? तो किसी भी न्यायालय में हो सकता है ना, किसी भी न्यायालय के समक्ष समस्त न्यायिक कार्रवाइयों, यानी कोई भी न्यायिक कार्रवाई हो और कोई भी न्यायालय हो, कहीं भी लागू हो सकता है ये, ठीक है। कोई इसकी यानी वो सीमा और कोई बाउंडेशन नहीं है इसकी। चलिए अगला प्रश्न जो देखते हैं क्या कहता है। अगले प्रश्न की तरफ अगर रुख किया जाए तो देखिए ये आ जाता है आपका अगला प्रश्न साथियों। अगला प्रश्न आपका क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है भारतीय साक्ष्य अधिनियम कहाँ प्रयोज्य नहीं है। यानी यह कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम हमारा कहाँ प्रयोज्य नहीं है। तो कहाँ पे नहीं है देखिए साथियों, जम्मू एवं कश्मीर, जम्मू एवं कश्मीर तथा नागालैंड, जम्मू कश्मीर नागालैंड अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों में। देखिए ये आ जाता है। देखिए अगर इसको बी को देख, बी, देखा जाए तो जम्मू एवं कश्मीर तथा नागालैंड अपोजिट हो गया ये तो बिल्कुल। तो ये होता है कहाँ नहीं होता, होता है ये प्रयोज्य में, जम्मू और कश्मीर में। कहाँ पे ऑप्शन आ जाता है इसमें ए, जम्मू और कश्मीर में ये प्रयोज्य नहीं होता है साथियों। अगले प्रश्न की तरफ रुख करते हैं। अगला जो प्रश्न है आपका वो देखिए क्या कहता है। अगला प्रश्न आपका क्या कहता है, थोड़ा छोटा करना पड़ेगा मुझे, एक मिनट। हाँ जी, अब हो गया सेट बिल्कुल। चलिए पढ़ते हैं इसे क्या कह रहा है ये। ये कह रहा है भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा एक के अंतर्गत कौन सी कार्रवाई या भारतीय साक्ष्य अधिनियम के परिवर्तन से विशेष तौर पर अपवर्जित है। देखिए क्या कह रहा है ये, यानी अपवर्जित है औद्योगिक न्यायाधिकरण के समक्ष कार्रवाई नहीं, मुद्दों के समक्ष कार्रवाई, ये है आपका सटीक बैठता है। यानी क्या कह रहा है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा एक के अंतर्गत कौन सी कार्रवाई या भारतीय साक्ष्य अधिनियम के परिवर्तन से विशेष तौर पर अपवर्जित है। यह है मुद्दों के समक्ष कार्रवाई है। क्या है? मुद्दों के समक्ष कार्रवाई। ऑप्शन बी आता है आपका इसमें साथियों। अगले प्रश्न की तरफ अगर रुख किया जाए तो अगला प्रश्न आता है आपका आठवां, और आठवां प्रश्न आपका क्या कहता है चलिए देखते हैं। आठवां प्रश्न क्या कहता है देखते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा साथी, बहुत ही मेहनत लगती है बनाने में, आपके लिए मेहनत की जा रही है। वीडियो को लाइक करके जरूर चलिएगा, और जो भी क्वेरी है, जो भी पूछना है वो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। कहाँ? कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो जो भी आपकी क्वेरी है आपकी। चलिए चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या कहता है देखिए। अगला प्रश्न कहता है आपका, भारतीय साक्ष्य अधिनियम किस पर लागू नहीं होता है। यानी ये कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम किस पर लागू नहीं होगा। अब ये कह रहा है कि लागू तो हो गया वहां पे, अब किस पर लागू नहीं होगा। लागू किस पर नहीं होगा साथियों, देखिए मदरसे के समक्ष कार्रवाई, यानी मदरसे के समक्ष कार्रवाई, ये मदरसे नहीं है, ये है माध्यस्थ। क्या है? माध्यस्थ है ये, मदरसे हो गया ये माध्यस्थ। लिखने में टाइपिंग में गड़बड़ हो जाती है, टाइपिंग मिस्टेक है। मद-, माध्यस्थ के समक्ष कार्रवाई क्या है? माध्यस्थ, माध्यस्थ के समक्ष कार्रवाई। और दूसरा है आपका शपथकर्ता द्वारा प्रस्तुत स्वयं के शपथ पत्र। देखिए इसमें आ जाता है आपके ये दोनों ए और बी, यानी ए और बी इसमें आ जाते हैं आपके। क्या कहता है कि माध्यस्थ के समक्ष कार्रवाई और शपथकर्ता द्वारा प्रस्तुत स्वयं की शपथ पत्र पर, यानी माध्यस्थ के द्वारा तो कार्रवाई होगी और शपथकर्ता द्वारा प्रस्तुत शपथ स्वयं की शपथ पर, यानी जो शपथकर्ता स्वयं का जो शपथ पत्र दाखिल करेगा उसके भी द्वारा हो जाएगी। तो यानी दोनों ये लागू होते हैं आपके, ए और बी, ऑप्शन ए और बी होता है आपका आठवें का। चलिए आगे चलते हैं। आगे आपका प्रश्न जो आता है वो आता है साथियों नौवां। अब नौवां प्रश्न आता है, ये क्या कह रहा है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है, लागू होता है। देखिए प्रश्न जो है एक ही प्रश्न को बार बार घुमा के पूछ लेगा, सिर्फ आपको ये देखना है कि ये पूछना क्या चाह रहा है। आपको क्या देखना है प्रश्न में, ये पूछना क्या चाह रहा है, और ये पता कब चलेगा, जब आप प्रश्न को बार बार रीड करोगे, क्वेश्चन को बार बार आप रीड करोगे, आपको पता चल जाएगा कि ये पूछना क्या चाह रहा है। बहुत से क्या होते हैं कि जल्दी पल्दी में एक बार प्रश्न रीड किया और टिक लगा दिया और फिर आंसर की चेक की या फिर रिजल्ट आया तो लगा वो गलत। क्या हो जाता है, वो हो जाता है गलत। तो ये जल्दबाजी का नतीजा होता है साथियों। चलिए पढ़ते हैं, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है। तो ये लागू होता है साथियों, देखिए माध्यस्थ के समक्ष कार्रवाइयों पर, माध्यस्थ के समक्ष कार्रवाइयों पर, विभागीय कार्रवाइयों पर, न्यायालय के समक्ष न्यायिक कार्रवाइयों पर, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर होगा साथियों, इसका आंसर आ जाता है आपका न्यायालय के समक्ष न्यायिक कार्रवाई पर। क्या आ जाता है, न्यायालय के समक्ष न्यायिक कार्रवाई पर। ऊपर भी आ चुका है ये प्रश्न, अगर आपने ढंग से पढ़ा हो तो। देखिए भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है। कहाँ लागू होता है, ये ऊपर अभी आया था कि न्यायालय के समक्ष न्यायिक कार्रवाई पर। कहाँ होता है, न्यायालय के समक्ष न्यायिक कार्रवाई पर लागू होता है ये। अगले प्रश्न की तरफ रुख करते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका दसवां। चलो देखते हैं इसे क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है आपका, निम्न में से कौन सा कथन सही है। यानी ये कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सही है। देखिए कौन सा कथन सही है ये पूछ रहा है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम शपथ पत्रों पर लागू होता है। चलो दूसरा देखते हैं क्या कह रहा है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम ऐसी कार्रवाई पर लागू होता है जिसका, नीचे देखते हैं क्या कह रहा है, जिसका उद्देश्य दो व्यक्तियों के बीच न्यायिक संबंधी निर्धारित करना हो। आंसर यही होता है आपका बी। क्या होता है साथियों, देखिए रुको, आंसर आ जाता है आपका बी। यानी क्या कह रहा है ये समझिएगा। देखिए निम्न में से कौन सा कथन सही है। देखिए भारतीय साक्ष्य अधिनियम शपथ पत्र पर लागू होता है। कौन कह रहा है, अगर शपथ पत्र खाली दे दिया जाए, यानी शपथ पत्र दे दिया जाए तो उससे लागू हो जाएगा? नहीं होगा बिल्कुल लागू। और दूसरा कहता है आपका भारतीय साक्ष्य अधिनियम ऐसी कार्रवाई पर लागू होता है जिसका उद्देश्य दो व्यक्तियों के बीच न्यायिक संबंध निर्धारित करता हो। यानी दो व्यक्तियों के माध्यस्थ का मतलब क्या है, दो व्यक्तियों में कोई सुलह हो रही हो माध्यस्थ के जरिए, ठीक ठीक है। तो ऐसे हो जाता है इसका आंसर बी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या कहता है, ग्यारहवां प्रश्न आपका आ जाता है। ये ग्यारहवां प्रश्न आपका कहता है साथियों, देखिए ग्यारहवां प्रश्न आपका कहता है भारतीय साक्ष्य अधिनियम का प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? किसके द्वारा तैयार किया गया था? देखिए, Lord Macaulay, sir James F Stephen, Huxley, कोई नहीं। देखिए इसमें से क्या होगा तेरा तुम्हारा, किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो ये आ जाएगा सर जेम्स एफ स्टीफन। कौन आ जाएगा? सर जेम्स एफ स्टीफन, यानी आंसर दूसरा sir James F Stephen. Answer आ जाता है इसका बी, ग्यारह का आंसर बी आ जाता है साथियों। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका बारह, बारहवां आ जाता है आपका, देखिए बारहवां आ जाता है आपका ये, देखिए ये हिंदी में टाइप हो गया है, क्या हो गया ये हिंदी में टाइप हो गया साथी। चलो पढ़ते हैं। अठारह भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, ये हिंदी में टाइप हो गया आपका, ये है अठारह सौ बहत्तर। चलिए कोई बात नहीं, अठारह सौ बहत्तर संपूर्ण नहीं है साक्ष्य। देखिए अठारह सौ बहत्तर संपूर्ण नहीं है, साक्ष्य विधि से संबंधित अनेक निहित नियम निहित हैं, यानी संपूर्ण नहीं है, साक्ष्य विधि से संबंधित अनेक नियम निहित हैं। ठीक है, देखते हैं इसमें क्या कह रहा है। देखिए ये कह रहा है सिविल प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ आठ में, क्या कह रहा है? सिविल प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ आठ में, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ पच्चीस। तो इसका आंसर साथियों आ जाता है आपका ए। क्या आ जाता है इसका? ए आ जाता है सिविल प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ आठ में। क्या आ जाता है? सिविल प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ आठ में आ जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका, अगला प्रश्न आता है ये आपका, ये क्या कह रहा है? देखिए भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत न्यायालय शब्द में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? न्यायालय शब्द में से निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? यानी ये कह रहा है कि क्या शामिल नहीं है। सभी न्यायाधीश, साक्षी ग्रहण करने हेतु विधिवत तौर पर प्राधिकृत सभी व्यक्ति, सभी मजिस्ट्रेट, माध्यस्थ। तो इसका आंसर होगा साथियों माध्यस्थ। क्या होगा? भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत न्यायालय शब्द में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? देखिए न्यायालय में आपने देखा होगा, आपने बहुत सारे शब्द देख, देखे होंगे न्यायालय में, लेकिन आपने माध्यस्थ शब्द नहीं देखा होगा न्यायालय में। क्या नहीं देखा होगा? माध्यस्थ शब्द नहीं देखा होगा। प्रश्न को समझिए, प्रश्न में ही आंसर निकल आता है अपने आप। कई कई बार तो प्रश्न अपने आप आंसर दे देता है स्वयं के मेरा आंसर ये है। इसलिए कहता हूं मैं कि प्रश्न को बार बार समझिए कि यह क्या कहना चाह रहा है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है आपका? चौदहवां, चौदहवां प्रश्न आपका ये आ जाता है। ये क्या कहता है? देखिए चौदहवां प्रश्न आपका कहता है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम में न्यायालय शब्द का अर्थ है। देखिए भारतीय साक्ष्य अधिनियम में न्यायालय शब्द का अर्थ है सभी न्यायाधीश, सभी मजिस्ट्रेट, मध्यस्थ को छोड़कर साक्ष्य ग्रहण करने हेतु प्राधिकृत समस्त। देखिए वही आ गया ना साक्ष्य ग्रहण, सा, साक्ष्य ग्रहण यानी कोई अगर शपथ पत्र देगा, अगर आई अपना विटनेस देगा, शपथ पत्र देगा अपना साक्षी के आधार पर, तो वो मान्य होगा नहीं होगा। और सभी मजिस्ट्रेट यानी सभी मजिस्ट्रेट होते हैं और सभी न्यायाधीश होते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी हो जाएगा इसका आंसर डी आ जाएगा, इसका चौदहवां आंसर डी आ जाता है इसके साथ ही। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपका कहता है, देखिए इसे थोड़ा छोटा कर लूँ मैं, एक मिनट, हाँ छोटा चलो हो गया। चलिए अगला प्रश्न कहता है आपका, अगला प्रश्न आपका कहता है भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के अंतर्गत परिभाषित शब्द न्यायालय में से क्या, न्यायालय में क्या शामिल नहीं है। देखिए ये कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के अंतर्गत परिभाषित शब्द न्यायालय में क्या शामिल नहीं है, क्या शामिल नहीं है साथियों। देखिए देखते हैं, किसी श्रमिक न्यायालय का पीठासीन अधिकारी, तहसीलदार, माध्यस्थ, कोई नहीं, तो इसका होगा तहसीलदार, यानी तहसीलदार, देखिए तहसीलदार, सॉरी तहसीलदार नहीं होगा, इसका होगा माध्यस्थ। क्या होगा? माध्यस्थ होगा साथियों, माध्यस्थ होगा इसका। चलिए इसका हो जाएगा साथियों माध्यस्थ, एक मिनट, इसका आ जाता है आंसर सी माध्यस्थ। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका डी, सॉरी सोलहवां आ जाता है। अगला प्रश्न आता है आपका सोलहवां, ये क्या कहता है, देखिए ये क्या कहता है आपका सोलहवां प्रश्न आपका क्या कहता है, ये कहता है आपका एक हथियार घातक हथियार है अथवा नहीं, यह निम्न में से किसका प्रश्न है। यानी ये कह रहा है आपका एक हथियार घातक हथियार है अथवा नहीं, यह निम्न में से किसका प्रश्न है, यह निम्न में से किसका प्रश्न है। देखिए विधि का, तथ्य का, विशेषज्ञ साक्षी की राय या न्यायाधीश की राय। तो ये हो जाएगा तथ्य का। क्या हो जाएगा साथियों, इसमें आंसर आ जाएगा आपका बी। क्या हो जाएगा, तथ्य का। किसका हो जाएगा, तथ्य का हो जाएगा साथियों इसमें। चलिए सत्रहवां देखते हैं क्या कहता है। सत्रहवां आपका देखिए सत्रहवां आ जाता है ये, निम्नलिखित में से क्या एक तथ्य नहीं है, निम्नलिखित में से क्या एक तथ्य नहीं है। देखिए मानसिक दशा, वस्तुओं के संबंध, वस्तुओं की स्थिति। देखिए मानसिक दशा भी है, वस्तुओं के संबंध भी है, वस्तुओं की स्थिति भी है। तो इसमें हो जाएगा आपका उपरोक्त में से, देखिए उपरोक्त में से कोई नहीं।
क्या होगा साथियों? उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी इसमें से कोई नहीं है। मानसिक दशा, वस्तुओं के संबंध और वस्तुओं की स्थिति, ये तीनों बिल्कुल एक ही दर्शाते हैं, इसलिए इसमें से कोई नहीं होगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या कहता है? अठारहवां, अठारहवां प्रश्न की तरफ आ जाते हैं हम। ये क्या कहता है? अठारहवां प्रश्न देखिए, अठारहवां प्रश्न कहता है, देखिए अठारहवां प्रश्न कहता है ये तथ्य है। देखिए साथियों ये क्या है? तथ्य। ये लिखने में थोड़ा टाइपिंग हो जाता है मिस्टेक। तथ्य से जिसे साबित किया जाना हो कहा जाता है, तथ्य से जिसे साबित किया जाना हो कहा जाता है। देखिए फैक्टम प्रीवियंस, फैक्टम प्रोवेडम, ले, लेक्स फोरी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो साथ ही उसे कहा जाता है फैक्टम प्रोवेंडम। क्या कहा जाता है? फैक्टम प्रोवेंडम। आंसर आ जाता है आपका बी। क्या आ जाता है आपका आंसर? बी आ जाता है इसमें साथियों। अगले प्रश्न की अगर रुख किया जाए, चलिए अगला प्रश्न चलते हैं। अगला प्रश्न आ गया ये साथियों, इसे देखते हैं ये क्या कह रहा है। ये कह रहा है निम्नलिखित गुणों में से किसे साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत प्रदान किए गए अर्थ के अंतर्गत तथ्य माना जाता है। यानी ये कह रहा है कि प्रदान किए गए अर्थ के अंतर्गत तथ्य माना जाता है। देखिए तथ्य माना जाता है, ये क्या कह रहा है देखिए, यह है कि एक व्यक्ति ने कुछ सुना अथवा देखा, ठीक है। यह है कि एक व्यक्ति की कुछ निश्चित राय है, ठीक है। यह है कि एक व्यक्ति सद्भाव पूर्वक कार्य करता है, ये भी ठीक है। यानी इसके तीनों सही है तो आ जाता है इसका उपरोक्त सभी। क्या आता है साथियों? उपरोक्त सभी आ जाता है। 19 का आपका आ जाएगा डी, 19 का आ जाता है डी। अगले प्रश्न की तरफ अगर रुख किया जाए तो अगला प्रश्न आता है, ये थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। चलिए अगला प्रश्न आता है आपका ये, निम्नलिखित क्या एक तथ्य है? निम्नलिखित में से आ गया साथियों, निम्नलिखित में, यहां पे आ जाएगा आपका में। देखिए निम्नलिखित में क्या एक तथ्य है, क्या एक तथ्य है। देखिए ये क्या कह रहा है, तो ये कह रहा है सोहन ने एक गाय देखी, ठीक है। मोहन ने सोहन से जाने को कहा, ठीक है। शीतल की बहुत ख्याति है, ठीक है। तो इसमें आ जाएगा आपको उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी आ जाएगा इसमें। निम्नलिखित में क्या एक तथ्य है, देखिए सब आ जाएगा इसमें, ऑप्शन डी आपका। चलिए साथियों इक्कीसवां देखते हैं क्या कहता है। इक्कीसवां कहता है किसी व्यक्ति की ख्याति क्या होती है। ये है साथियों छाती नहीं है, ये ख्याति है, ये लिखने में थोड़ा गलत हो जाता है। चलिए ख्याति, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति की ख्याति होती है? देखिए आंसर एक तथ्य, एक विषय, एक राय। आंसर आता है आपका इसमें एक तथ्य। क्या आ जाता है? एक तथ्य। एक तथ्य साथियों आंसर हो जाएगा इसमें ए। क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा इसमें। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है आपका? बाईसवां। बाईसवां थोड़ा बड़ा है, थोड़ा छोटा करते हैं इसे। चलिए बाईसवां क्या कहता है आपका? बाईसवां कहता है आपका एक साक्षी, एक साक्षी न्यायालय के समक्ष कथन द्वारा कमरे में सजाई गई वस्तुओं का सविस्तार वर्णन करता है, यह एक है तथ्य है, राय है, दस्तावेज है, कारण है। तथ्य है साथियों। क्या आ जाएगा इसमें? आंसर ए आता है आपका इसमें, आपका इसमें आएगा आंसर ए, तथ्य है। क्या है? तथ्य है। आंसर एक आ जाएगा बाईस का आंसर ए। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या कहता है? अगला प्रश्न आ गया आपका ये तेईसवां। तेईसवां आपका क्या कहता है? चलिए, ऐसी कोई वस्तु, वस्तुओं की अवस्था या वस्तुओं का संबंध जो इंद्रियों द्वारा बोधगम्य हो होता है, क्या है? देखिए एक साक्ष्य, तथ्य, विवादक, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका हो जाएगा साथियों तथ्य। क्या हो जाएगा इसको? तथ्य हो जाएगा साथियों। यानी आपका तेईस का आंसर होता है आपका बी, तथ्य होता है इसका। चलिए अगले प्रश्न की तरफ देखा जाए तो क्या चलते हैं। ये आता है आपका अगला प्रश्न साथियों। अगला प्रश्न आता है आपका साक्ष्य विधि के अंतर्गत सुसंगत तथ्य है। यानी ये कह रहा है कि साक्ष्य विधि के अंतर्गत सुसंगत तथ्य क्या है। देखिए सुसंगत तथ्य जानते हैं क्या है, इसका सुसंगत तथ्य क्या है। देखिए चलिए, तार्किक तौर पर अवश्य सुसंगत होना चाहिए, विधिक तौर पर अवश्य सुसंगत होना चाहिए, यानी और अधिक तौर पर अवश्य सुसंगत होना चाहिए। तो इसका आंसर होगा साथियों देखिए, और चौथा क्या कह रहा है, अब देख कार्यकर्ताओं पर सुसंगत होना चाहिए, यानी अब के देख कार्यकर्ताओं पर। तो इसका आंसर हो जाएगा साथियों विधिक तौर पर आवश्यक अवश्य सुसंगत होना चाहिए। आंसर बी आता है आपका इसमें। क्या आ जाता है आंसर? बी आता है साथियों आंसर आपका इसमें। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्या कहता है आपका, ये आ गया आपका पच्चीसवां और लास्ट प्रश्न है साथियों। मैंने इसीलिए 25 प्रश्न की वीडियो बनाई है ये, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना खिंचे। अगर आपको और प्रश्न भी चाहिए, यानी 50 की चाहिए पूरी, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो 50 प्रश्न की लेके आऊँगा। ये 25 की मैंने इसलिए बनाई है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए। बहुत से बच्चे होते हैं कि वीडियो देखते देखते परेशान हो, हो जाते हैं। तो आजकल के जो जनरेशन है उन्हें क्या चाहिए कि शॉर्ट ट्रिक चाहिए और जल्दी याद हो जाए, जल्दी वीडियो ख़त्म हो जाए, जल्दी प्रश्न हो जाए, जल्दी पेपर हो जाए और जल्दी से रिजल्ट आ जाए, फिर निर्णय क्या हो वो तो भगवान जाने। चलिए देखते हैं प्रश्न, देखते हैं क्या कहता है पच्चीसवां लास्ट आपका प्रश्न है ये। ये क्या कहता है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से अनिवार्यता साबित किया जाना होता है। देखिए इसका आंसर क्या कहता है आपका, न्यायिक सूचना नोटिस, स्वीकृति तथ्य। देखिए न्यायिक सूचना नोटिस और स्वीकृति तथ्य। अगला आता है आपका उत्तर इसमें सांस्कृतिक सुसंगत तथ्य, यानी इसमें आंसर आएगा आपका सुसंगत तथ्य। क्या आएगा इसमें? सुसंगत तथ्य आएगा साथियों, इसमें सुसंगत तथ्य। 25 का आंसर आता है इसमें सुसंगत तथ्य। तो आज की वीडियो कैसी लगी ये हमें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा, और वीडियो आपको 50 की चाहिए अगर तो कमेंट बॉक्स में यही बताइएगा। ये मैंने छोटी इसलिए बनाई थी ताकि टाइम आपका ज़्यादा ना खिंचे। पेपर की तैयारी करते रहिए और पास होते रहिए, और जो भी आपकी मनोकामना है वो पूरी होती जाए। अगले पेपर की तैयारी लेके फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद साथियों।